Hello, greetings to all of you, welcome to Unacademy. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शाम के बज चुके हैं सात और हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार लाइव सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने परिवार let's crack defence exam के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन Express 365 Current Affairs. आज है बच्चों 10 दिसंबर 2021। आ जाइए भाई, तो फटाफट सब लोग ज्वाइन हो जाइए। Current Affairs का हमारा सबसे इंपॉर्टेंट सेशन होता है और जैसा कि आप जानते हैं कि Current Affairs से आपके एग्जाम में जो हैं वो कम से कम 20 से 25 क्वेश्चंस आ सकते हैं और 20 से 25 क्वेश्चंस की वैल्यू ये है कि वो आपके सेक्शनल कट ऑफ को अकेले क्लियर करवाने में सक्षम होते हैं। मतलब आपकी अकेले सेक्शनल कट ऑफ जो है वो बेटा इन 20 से 25 क्वेश्चन से हो सकती है। तो इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि आप इस Current Affairs को बहुत ध्यान से पढ़ें। अब आप कहेंगे सर आप सेक्शनल कट ऑफ पर इतना ध्यान क्यों देते हैं? कारण यह है क्योंकि मुझे सत्य मालूम है और सत्य यह है कि जितने बच्चे CDS का एग्जाम देते हैं उसमें से 90% बच्चे जो हैं वो CDS में general studies की सेक्शनल कट ऑफ को भी क्लियर नहीं कर पाते हैं। तो अब आप सोचिए कि बिना general studies में बिना Current Affairs किए आप कुछ नहीं कर सकते। मतलब ये सिंपल है कि Current Affairs जो है वो आपके general studies में जो है वो किंग मेकर का काम करेगी, याद रखिएगा, ठीक है। तो आने वाले समय में अब बात यह है कि इस Current Affairs को कौन से बच्चे करें, तो जो बच्चे CDS, OTA, CAPF, NDA, UPSC, CSE, State Public Service Commission और उसके अलावा एसएससी, AFCAT जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, सभी में ये सफिशिएंट है। इससे बाहर से कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, प्रोवाइडेड आप इसको पूरी ईमानदारी से डेली रात में आकर एक घंटा दिया करिए। भाई देखो, इसको पढ़ने के बाद आपको कोई न्यूज़पेपर, कोई मैगजीन, कोई Current Affairs का टेस्ट सीरीज कुछ देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस Current Affairs में मैं आपको न्यूज के साथ साथ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी करा देता हूं, तो that will be more than sufficient for your examinations, याद रखिएगा, ठीक है। आ, ठीक है, हाँ जी।
अब देखिए आगे बात करते हैं, तो सबसे पहले मैं अपने बारे में आपको बता दूं बेटा, इंटरनेशनल रिलेशंस नहीं आता है CDS में। मैं अपने बारे में आपको बता देता हूं, मेरा नाम Quasif Ansari है, टीचिंग एक्सपीरियंस 10 साल से ज्यादा हो चुका है, one of the top educators हूं अनअकैडमी प्लस पर 2 लाख से ज्यादा बच्चे मैंने पढ़ाए हैं, खुद भी बहुत सारे एग्जाम्स निकाले हुए हैं। आप मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं। जीएस का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है, polity, history, geography, economy, current affair, miscellaneous, सब कुछ मैं पढ़ाता हूं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है क्यू एंड ए अकेडमी, इससे जुड़ जाइए। अपडेट्स, नोटिफिकेशन, पीडीएफ सब यहीं मिलते हैं। कहते हैं कि एग्जाम के लिए पढ़ना जितना जरूरी है उतना ही जरूरी एग्जाम के माहौल में रहना भी है। और ये करंट, ये जो चैनल है टेलीग्राम का, ये आपको एग्जाम के माहौल में जोड़े रखेगा। इसका जो डिस्कशन फोरम है उस पर आप जुड़ करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। बच्चे आपस में ही सारे डाउट्स को क्लियर कर लेते हैं। So let's crack CDS, AFCAT, CAPF is India's largest learning platform Unacademy. यहां पर daily live classes, structured session plan, unlimited practice, unlimited access और इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मिलते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को आज ही डाउनलोड करना होगा, जो प्ले स्टोर और आई स्टोर दोनों पर अवेलेबल होती है। इसके अलावा जो बच्चे 2022 की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि हमारा लक्ष्य फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है 2022 वाले बच्चों के लिए। 22 दिसंबर से यह बैच हमारा शुरू हो जाएगा। तो 22 दिसंबर से यह बैच हमारा शुरू हो रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है। इस बैच में अब देखो बेटा, अब बात यह है कि अगर आपका एम अप्रैल का है तो 6 महीने का सब्सक्रिप्शन सितंबर का है, 12 महीने का सब्सक्रिप्शन 2023 का है, 24 महीने का सब्सक्रिप्शन। मेरा कोड याद रखिएगा क्यू ए लाइव, इस कोड से जो है आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा और बेस्ट सब्सक्रिप्शन 12 महीने का होता है। इसमें 2 बार CDS, 2 बार AFCAT, 1 बार CAPF की आप तैयारी कर सकते हैं। और आज एक बहुत बड़ा ऑफर है, आपको मालूम है कि अनअकैडमी को जो है पूरे 6 साल हो गए हैं। आज ही के दिन 10 दिसंबर 2015 को अनअकैडमी की शुरुआत हुई थी और आज 10 दिसंबर 2021 है, आज 6 साल पूरे हुए हैं। तो आज अनअकैडमी का एक बहुत बड़ा ऑफर है, वैलिड फॉर वन डे। ये सिर्फ आज रात 12 बजे तक ही ऑफर है। इसमें नियम यह है कि अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन अनअकैडमी का लेते हैं तो 6 महीने आपको फ्री मिल रहा है, क्योंकि 6 साल हुए हैं अनअकैडमी को, तो एक साल के सब्सक्रिप्शन पर 6 महीने फ्री मिल रहा है। मतलब 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लोगे तो 18 महीने का सब्सक्रिप्शन तुम्हें मिलेगा, मतलब 6 months of additional subscription free of cost आपको यह मिल रहा है 12 महीने की कॉस्ट पर। आपको यहां पर कोड इस्तेमाल करना होगा क्यू ए लाइव। तो जैसे ही इस कोड का इस्तेमाल करते हैं 10% का डिस्काउंट भी और 6 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन भी आपको मिल जाएगा। तो इस ऑफर को आज ही आप अवेल कर सकते हैं।
रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक ये ऑफर है, याद रखिएगा। चलिए भाई, सब लोग अब मुझे जो हैं सबसे पहले तो मुझे हरी झंडी सब लोग दिखा दीजिए कि सर आ चुके हैं, सेशन शुरू किया जाए। उसके बाद जो नीचे लाइक बटन है जहां 24 बना हुआ है उसे जल्दी से 100 पार करा दीजिए। इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जो भी आप सोशल मीडिया हैंडल यूज करते हैं उस पर शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। आज की 10 खबरें बहुत ही बढ़िया होने वाली हैं, बहुत मजा आने वाला है। जल्दी जल्दी सब लोग आ जाइए। So let's begin the today session. चलिए भाई शुरू किया जाए। आ, बिल्कुल बेटा, इकोनॉमिक्स वगैरह सब मैं पढ़ाता हूं, polity, geography, history, economic, current affair, miscellaneous, defence GK, सारी चीजें मैं पढ़ा रहा हूं, याद रखिएगा, ठीक है। So let's start the session. सबसे पहली खबर आ रहा है, ये देखिएगा, मैं भी डिजिटल 3.0, ये देखिए इकोनॉमी से आ रहा है, मैं भी digital 3.0 special campaign for digital onboarding training for street vendors, ये देखिएगा बहुत बढ़िया है। तो बेटा मैं भी डिजिटल 3.0 कैंपेन, आपने सुना होगा जैसे हमारे देश में एक कैंपेन चला था कि मैं भी चौकीदार, तो मैं भी चौकीदार का कैंपेन चला था, लोगों ने फेसबुक में अपनी प्रोफाइल पे लिख दिया था मैं भी चौकीदार। फिर हमारे देश में कैंपेन चला था मैं भी बेरोजगार, तो सबने अपनी प्रोफाइल पे मैं भी बेरोजगार। अब आ गया है मैं भी डिजिटल 3.0। अब देखो इसके पीछे बहुत बढ़िया कहानी है, मैं आपको बताता हूं। आपको मालूम होगा कि कोविड 19 पैंडेमिक में जो लॉकडाउन हुआ, उस लॉकडाउन में जो सबसे बड़ा इफेक्ट पड़ा है वो हमारे देश में बेटा जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनके ऊपर बहुत बड़ा असर पड़ा है। स्ट्रीट वेंडर्स जो सड़कों पर ऑमलेट बेचते हैं, समोसे बेचते हैं, जलेबी बेचते हैं, छोटी मोटी चीजें जो हैं खाने पीने की बेचते रहते हैं, जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उनके धंधे को सबसे बड़ा इसका नुकसान हुआ था। कारण यह है क्योंकि बेटा कोविड 19 लॉकडाउन में पूरी तरह से लॉकडाउन होने की वजह से लोग घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे और स्ट्रीट वेंडर्स को बहुत नुकसान हुआ था। तो इसी बातों को देखते हुए भारत सरकार ने एक स्कीम निकाली थी जिसका नाम था पीएम स्वनिधि स्कीम, आपने सुना होगा। सो पीएम स्वनिधि स्कीम में जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको दस हजार रुपए का लोन दिया गया था ताकि वो अपने बिजनेस को दोबारा शुरू कर सके। इस पीएम स्वनिधि स्कीम के तहत आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश में बहुत काम हुआ था और करीब करीब पचहत्तर हजार लोगों को मध्य प्रदेश में जो है पीएम स्वनिधि के तहत पैसा दिया गया था, दस हजार रुपए। अब उन स्ट्रीट वेंडर्स को जिनको लोन दिया गया है, सरकार कह रही है कि उन स्ट्रीट वेंडर्स को अब आप डिजिटल पेमेंट की ट्रेनिंग दें और उनको जब आप लोन देते हैं तो उस समय उन्हें जो है क्यूआर कोड भी दे दें और उसके साथ एक यूपीआई आईडी भी दे दें, ताकि वो लोग जो स्ट्रीट पर वेंडर्स हैं वो भी जो है ये पेटीएम वेटीएम के थ्रू जो है पेमेंट लेना शुरू कर दें। इससे दो फायदे होंगे। पहला फायदा तो ये है कि हमारे देश में डिजिटल पेमेंट्स को बढ़ावा मिलेगा, जो कि डिजिटल इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा है, कैशलेस इकोनॉमी बनेगी देश में।
दूसरा फायदा एक और मैं आपको बहुत बड़ा फायदा बताता हूं कि जिन लोगों ने दस हजार रुपए का लोन लिया है, अब वो चुकाएंगे या नहीं चुकाएंगे ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो अगर यूपीआई आईडी के थ्रू पेमेंट होगा तो पैसा उनके बैंक अकाउंट में आएगा, जहां से ईएमआई काटना जो है सरकार के लिए कंपैरेटिवली इजी हो जाएगा, याद रखिएगा। तो ये पीएम स्वनिधि के जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, सरकार कह रही है कि आप जो हैं उन्हें जो है ट्रेनिंग दे डिजिटल पेमेंट्स की, याद रखिएगा। तो ये देख सकते हैं, मैं भी digital 3.0 campaign launch which is aimed at digital onboarding of street vendors who are provided loans under PM Svanidhi scheme. ये देखिएगा, तो मैं भी digital 3.0 campaign launch which is aimed at digital onboarding of street vendors who are provided loans under the PM Svanidhi. तो जिनको पीएम स्वनिधि के तहत लोन दिया गया है उनको सरकार डिजिटल, डिजिटल ऑनबोर्डिंग करने का प्लान कर रही है, ताकि भाई साहब जो है ये डिजिटल, डिजिटल इकोनॉमी को बढ़ावा दिया जा सके। Digital onboarding and training of street vendors in an integrated part of PM street vendors Atmanirbhar Bharat Nidhi, याद रखिएगा। Lending institutions have been instructed to issue a durable QR code and UPI ID at the time of disbursement and train the beneficiaries in conduct of digital transactions. देखो, जो लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, जो हमारे बैंक्स हैं, उनसे कहा गया है कि जब आप लोन दे रहे हैं, दस हजार रुपए का जो लोन देते हैं, तो लोन देते समय आप एक क्यूआर कोड और एक यूपीआई आईडी बना कर दें। In order to give further impetus to the digital onboarding and training of beneficiaries, <coughs> Ministry of Housing and Urban Affairs and Ministry of Electronic Information Technology jointly launched Main Bhi Digital 3.0 from September 9 to November 30 to complement the efforts of allies in adoption of digital transactions, याद रखिएगा। सो, इस जो स्कीम है जिसका नाम है मैं भी डिजिटल 3.0, इसे दो मंत्रालयों ने मिलकर किया है, जिसमें Ministry of Housing and Urban Affairs और Ministry of Electronics and Information Technology शामिल है। PM Svanidhi is available to all street vendors across the country, including those from the Dahod tribe area who are engaged in vending in urban areas on or before 24 मार्च 2020। लेकिन बेटा इनमें वो लोग शामिल हैं जो 24 मार्च 2020 से पहले स्ट्रीट वेंडर्स थे। मतलब अगर आप 24 मार्च 2020 के बाद स्ट्रीट वेंडर बने हैं तो उस कंडीशन में सरकार आपको लोन नहीं देगी। उससे पहले कि आप स्ट्रीट वेंडर होने चाहिए तो सरकार आपको लोन देगी। इसमें दस हजार रुपए का लोन दिया जाता है और अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा लोन जो है मध्य प्रदेश में दिया गया है। करीब करीब मध्य प्रदेश में देखा जाए तो करीब 75 से अस्सी हजार लोगों को लोन दिया जा चुका था ऑलरेडी, याद रखिएगा, इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक, याद रखिएगा। सो मध्य प्रदेश में काफी अच्छा काम हुआ है पीएम स्वनिधि में, याद रखिएगा, ठीक है। So they have done something good. Okay, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट मूविंग फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिएगा certification course on home energy audit, ये देखिएगा तो भारत सरकार जो है बेटा एक सर्टिफिकेशन कोर्स करा रही है होम एनर्जी ऑडिट, मतलब आप अपने घर की एनर्जी ऑडिटिंग कर सकते हैं। घर की एनर्जी ऑडिटिंग का मतलब क्या है कि घर में आपके कितने बिजली के बल्ब हैं, कितने पंखे हैं, कितने एसी हैं, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव, इन सबको आप जो है ऑडिट कर सकते हैं कि इनसे कितना बिजली का बिल आएगा। तो इसके ऊपर एक सर्टिफिकेशन कोर्स सरकार करा रही है ताकि लोग अपने घर की जो बिजली है उसका एक ऑडिट कर सकें। ठीक है, इसको कौन करा रहा है? तो इसे BEE, bureau of energy efficiency जो है, तो bureau of energy efficiency launched certification course on home energy audit during national energy conservation week 8 से 14 दिसंबर 2021, याद रखिएगा। तो अभी हमारे देश में नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन वीक चल रहा है और याद रखिएगा एनर्जी कंजर्वेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है हमारे देश में, क्योंकि बिजली अगर आप देखो बेटा पुरानी चीजों का इस्तेमाल करोगे तो बिजली का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए आजकल एलईडी बल्ब्स वगैरह का जो है सरकार बहुत प्रमोट करती है, क्योंकि बिजली ऑलरेडी दुनिया में कम है, अब उसको कंजर्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए इस समय हमारे देश में एनर्जी कंजर्वेशन वीक चल रहा है बीईई द्वारा, जिसका नाम है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। इसने एक सर्टिफिकेशन कोर्स निकाला है जिसमें आप एनर्जी ऑडिट कर सकते हैं घर का। तो home energy audit enables appropriate accounting, quantification, verification, monitoring and analysis of energy use of various energy consuming equipments and appliances in house with cost benefit analysis and action plan to reduce energy consumption. अब आप ये देखिए कि पहले तो आप अपने घर में ये देखिए कि कितने पंखे हैं और हमारे घर में कितनी बिजली के बल्ब हैं, कितने ट्यूबलाइट्स हैं, कितने एसी हैं। अब पहले आप उसको सबको एनालाइज करिए कि ये जो मेरे घर में बल्ब लगे हैं ये एनर्जी एफिशिएंट है या नहीं है, जो एसी लगे हैं वो 5 स्टार रेटिंग वाले हैं या नहीं है, या हमारे घर में जो फ्रिज लगी है वो लेस, अ, एनर्जी कंज्यूम करती है या नहीं करती है। उसके बाद आप एनालिसिस करें, उसके बाद आप देखें कि अगर आप इसको कन्वर्ट कर देते हैं एनर्जी एफिशिएंट चीजों में तो उससे बिजली के बिल पे कितना फायदा होगा। तो एक सर्टिफिकेशन कोर्स है जिससे आप सेल्फ इवैल्यूएट कर सकते हैं घर की बिजली के कंजम्पशन को और क्या हम कर सकते हैं कि जिससे हम इसको कंजम्पशन को रिड्यूस कर सकते हैं। तो इसके लिए एक सर्टिफिकेशन कोर्स निकाला है, याद रखिएगा। तो the certification code will enable creation of a pool of professional to perform home energy audits based on the needs of consumers. Domestic consumers to get home energy audit carried out through respective HDA certified home energy auditors. Dissemination of information, raising awareness among engineering, diploma, ITI student, energy professionals and industry partners about the importance and benefit of energy auditing, energy efficiency and conservation, याद रखिएगा। सो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, एनर्जी कंजर्वेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है और इस पर बेटा देखो बात तो होनी चाहिए। Energy conservation is something called something is the need of the hour.
तो वैसे ही दुनिया में एनर्जी कम है और उसे कंजर्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। प्लस जब आप एनर्जी एफिशिएंट चीजें लगाते हैं, जैसे घर में आपने 5 स्टार एसी लगा दिया तो उससे फायदा एक तो ये होता है तो बिजली कम होती है, उससे खर्चा, प्लस वो लेस पॉल्यूटेंट होता है जिससे सीएफसी भी कम निकलता है। सीएफसी कम निकलेगा तो उससे बेटा ओजोन लेयर का डिप्लीशन कम होगा, ओजोन लेयर का डिप्लीशन कम होगा तो अर्थ का टेम्परेचर कम बढ़ेगा, इससे क्लाइमेट चेंज में भी एक बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। तो ये ओवरऑल पूरी एक साइकिल है, मतलब आप एक चीज करते हैं तो उससे आपको मल्टीपल फायदे मिलते हैं। तो ये एनर्जी ऑडिट, ये बहुत बढ़िया चीज शुरू करी है, एनर्जी ऑडिट सर्टिफिकेशन कोर्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है युसाकू मीजावा, ये देखिए बहुत बढ़िया है युसाकू माइजावा, बहुत इंपॉर्टेंट। युसाकू माइजावा के बारे में आपने सुना होगा, he is a very famous billionaire from Japan. तो जापान के एक बहुत ही फेमस बिलियनेयर हैं जिनका नाम है युसाकू माइजावा, और आपको मालूम है ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे पहुंच गए हैं और ये 12 दिन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे रहेंगे, जहां पर इनको 100 टास्क करने हैं। और वहां पर बेटा ये एक बहुत यूनिक काम करने वाले हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर, ये बैडमिंटन भी खेलेंगे। ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा गेम है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे खेला गया था, सो बैडमिंटन याद रखिएगा। तो इनका नाम है बेटा युसाकू माइजावा। ये देखिएगा, billionaire Japanese entrepreneur Yusaku Maezawa reached the International Space Station for a 12-day trip, in, during which he will complete 100 tasks in space, including playing a game of badminton. ये देखिएगा, तो ये है बेटा आपके जापानीज बिलियनेयर जिनका नाम है युसाकू माइजावा। ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पहुंचे हैं, 12 दिन में 100 टास्क करेंगे और ये एक इतिहास भी रचेंगे बैडमिंटन गेम खेल करके, याद रखिएगा। Maezawa and other space tourist Yozo Hirano, who will document the billionaire space flight, made a trip led by Russian cosmonaut Alexander Misurkin, याद रखिएगा। तो Maezawa and other space tourist जिनका नाम है Yozo Hirano, who will document the billionaire space flight, made a trip led by Russian cosmonaut Alexander Misurkin. तो एक व्यक्ति यहां पर गए हैं योजो हिरानो, जो बाकायदा इस पूरी ट्रिप को डॉक्यूमेंट करेंगे। The three reach the ISS aboard a Soyuz MS-20 that took off from the Baikonur Cosmodrome in Kazakhstan. तो बेटा ये एक फ्लाइट से गए हैं जिसका नाम है सोयूज MS-20, जिसने बाइकानूर कंस्ट्रोड्रोम से टेक ऑफ किया था कजाकिस्तान में। कजाकिस्तान में आप जानते होंगे बाइकानूर कंस्ट्रोड्रोम दुनिया का सबसे बड़ा स्पेस लॉन्च फैसिलिटी है, जहां पर 17 लॉन्च पैड्स हैं, याद रखिएगा, ठीक है। Tourist in space companies including Virgin Atlantic, आजकल आपको मालूम है कि स्पेस टूरिज्म जो है बहुत पॉपुलर हो रही है दुनिया में, और आप भी स्पेस में जा सकते हैं, बहुत कम खर्चा आता है, 100 करोड़ रुपए देने हैं, आप 12-15 दिन जो है स्पेस में होके आ सकते हैं, तो सस्ता ही है, 100 करोड़ रुपए बस लगते हैं, ज्यादा थोड़ी नहीं लगते हैं, आप दीजिए और स्पेस में घूम के आइए आराम से 10-15 दिन, ठीक है, मौज मारिए।
तो companies including Virgin Atlantic, SpaceX, XOR Aerospace, Jeff Bezos, Blue Origin and Armadillo Aerospace are working providing space tourism services to people. आजकल देखिए बेटा ये बहुत धंधा चल गया है। Virgin Atlantic, SpaceX, XOR Aerospace, Blue Origin, Armadillo Aerospace are working, ये स्पेस टूरिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं। But Space Adventure is the only private company But Space Adventure is the only private company to send paying customers to orbital space so far, a report by the Congress, uh, Congressional Research Service notes. In 2004, test pilot Mike Mavlin became the first private astronaut to fly beyond the Kármán line, recognized as the edge of the space. याद रखिएगा। सो ये बेटा युकाजू याद रखिएगा, युसाकू मेरेजावा, ये बेटा एक जापानीज बिलियनियर हैं, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ हाँ, हंड्रेड करोड़ तो आप ऐसे ही पेटीएम वॉलेट से पे करके जा सकते हैं आराम से, ठीक है। हाँ जी, Yusaku Maezawa, very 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 important, जल्दी से आगे बढ़िए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कुछ ज्यादा सस्ता हो गया। हाँ सस्ता ही है, मैं कह तो रहा हूं, महँगा नहीं है, समझो बात को, आगे बढ़िए। नेक्स्ट ये देखिएगा अनिल मेनन, ये भी न्यूज में है काफी, आज आपने देखा होगा तो इनके बारे में खबर थी। So Indian origin physician Anil Menon has been selected by NASA along with nine others to be the astronaut for future missions, the American Space Agency has announced. ये देखिएगा भाई, भारतीयों ने जो है पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है, इसमें कोई शक नहीं है। कई सारे मल्टी बिलियनियर्स, बड़ी बड़ी फॉर्चून 500 कंपनीज के मालिक कह चुके हैं कि उनकी कंपनियाँ भारतीय इंजीनियर्स और मैनेजमेंट गुरुज के वजह से चल रही हैं शानदार तरीके से। और अब साइंस की फील्ड में नासा वगैरह में तो आप जानते हैं भारतीयों की भरमार है। अनिल मेनन साहब एक फिजिशियन हैं, याद रखिएगा, इंडियन ओरिजिन के। हालाँकि ये लोग जो हैं भारतीय होते तो हैं, लेकिन सारे के सारे भारतीय नागरिकता छोड़े बैठे हैं और ये सब अमेरिकी नागरिकता जाकर ले लेते हैं। सो हमारे देश में प्रॉब्लम ये है ना बेटा, टैलेंट की थोड़ी सी कद्र कम है। हमारे देश में टैलेंट की थोड़ी सी कद्र कम है, इसी वजह से टैलेंटेड लोग जो हैं वो भारत से भाग जाते हैं और चले जाते हैं विदेश। वहाँ पर उनको अच्छे पैसे भी मिलते हैं, जॉब सिक्योरिटी, तमाम चीजें हैं। अब जैसे मान लीजिए भारत में एक साइंटिस्ट है जो नासा, जो इसरो में काम करता है, सैलरी तो बेटा सरकारी ही मिलेगी, मतलब लाख रुपए सैलरी मिल जाएगी और उसमें क्या मिलेगा। लेकिन आप नासा में जाके नौकरी करेंगे तो आपको 25, 30, 50 लाख रुपए महीने भी मिलते रहते हैं आराम से, ठीक है। तो ये फायदा होता है। सो अनिल मेनन है एक भारतीय फिजिशियन है, 9 लोगों के साथ इनको चुना गया है नासा द्वारा। तो नासा ने कहा ये फ्यूचर एस्ट्रोनॉट्स होंगे, तो फ्यूचर जो मिशंस जाएँगे नासा के उसमें ये एस्ट्रोनॉट्स होकर शामिल होंगे, याद रखिएगा।
45 year old Menon, a lieutenant colonel in the US Air Force, was SpaceX first flight surgeon, helping the helping to launch the company's first humans to space during NASA SpaceX Demo 2 mission. ये देखिएगा, तो 45 ईयर ओल्ड मेनन साहब हैं, लेफ्टिनेंट कर्नल हैं यूएस एयरफोर्स में, was SpaceX first flight surgeon. तो ये पहले फ्लाइट सर्जन थे, helping to launch the company's first humans to space during NASA SpaceX demo mission. Menon was previously served NASA as the crew flight surgeon for various expeditions, taking astronauts to the International Space Stations. Earlier, astronautical engineer Sirisha Bandla in July became the third Indian origin woman to fly into space after Kalpana Chawla and Sunita Williams. इससे पहले आपने देखा होगा जुलाई में इसी साल शिरीषा बंदला, जो कि बेटा थर्ड इंडियन ओरिजिन वुमेन थी जो स्पेस में गई थी after Kalpana Chawla and Sunita Williams. Till now, Wing Commander Rakesh Sharma is the only Indian citizen to travel in space. The former Indian Air Force pilot flew aboard Soyuz 211 on 3rd April 1984, part of the Soviet uh, Intercosmos program. याद रखिएगा। तो आज तक अगर भारतीय पुरुषों की बात करें, इंडियन सिटीजन्स की, तो इंडियन सिटीजन्स में आज तक स्पेस में जाने वाले सिर्फ एक ही व्यक्ति हैं जो कि हमारे राकेश शर्मा साहब थे, जो कि बेटा विंग कमांडर थे आपके इंडियन एयरफोर्स में 1984 में सोयूज टी इलेवन नाम के जो रशियन फ्लाइट थी उसमें ये गए थे और बहुत ही फेमस है। कभी आप नेशनल साइंस सेंटर जाइएगा जो कि दिल्ली में है, वहां पर कॉइन डाला जाता है ना, उसमें से आवाज आती है, तो वहां पे वो आवाज आती है आज भी जो पूछा था इंदिरा गांधी जी ने राकेश शर्मा जी से कि स्पेस से आपको भारत कैसा दिख रहा है, तो राकेश शर्मा जी ने कहा था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। याद रखिएगा, क्या बात है, दिल खुश हो गया था, बहुत बढ़िया। तो इंडियन ओरिजिन अनिल मेनन साहब जो हैं ये एस्ट्रोनॉट होंगे, ठीक है, हाँ जी। So I hope it is clear to all of you. जल्दी बताते रहिए, सबको क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है भैया? क्लियरिटी होनी चाहिए। पांचवी खबर, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ये देखिएगा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से आ रहा है। World Food Programme has suspended distribution of food aid in two northern European towns after gunmen looted its warehouse. भाई साहब ये देखिए, क्या मैं बोलूं भाई साहब, तो एक तो बेचारा यूनाइटेड नेशंस की एक संस्थान है जिसका नाम है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। आपको मालूम है दुनिया भर के ऐसे देश जहां पर गरीबी फैली हुई है, भुखमरी फैली हुई है, जो कि नॉर्थ और वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज हैं, वहां पर यूनाइटेड नेशंस के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम द्वारा बहुत काम किया जाता है। अब वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का एक वेयर हाउस है जो कि इथोपिया में है। Ethiopia is a country in the northern northern Africa, और वहां पर बेटा उनके जो वेयर हाउस को दो लोगों ने लूट मारा, याद रखिएगा। तो अब जो है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने कहा है कि हम इथोपिया के जो दो शहर हैं वहां पर खाना नहीं बांटेंगे क्योंकि वहां लूटपाट हो रही है, जिसमें दो शहर आप देख सकते हैं, डेसी और कंबोलचा, याद रखिएगा, ठीक है। So World Food Programme has suspended distribution of food in two northern European Ethiopian towns after gunmen looted its warehouse. The United Nations said looters from rebel Tigrayan forces held held aid staff at gun point in the town of Kombolcha. They stole large quantity of essential food supplies including some for malnourished children. ये देखिएगा, तो ये हरकत किसने की है? तो ये एक रिबल बेटा टिग्रायन फोर्स है, टिग्रायन फोर्स नाम की एक रिबल है और इन्होंने गन पॉइंट पे रखकर कोम्बोल्चा शहर में large quantities of essential food supplies including some for malnourished children, जो बेटा जो कुपोषित बच्चे हैं, जो बिल्कुल आपने अफ्रीका में देखे होंगे, बिल्कुल ऐसे पतले दुबले बच्चे कई साल के हो जाते हैं, उनके लिए जो खाना था वो भी साले लूट के ले गए। यार ये जो है ना, Northern Ethiopia is facing mass starvation amid ongoing civil war between Tigrayan and government forces. After more than a year of fighting, more than 9 million people are in need of critical food supplies in the Tigray, Amhara and Afar region of the United Nations says. अब देखिएगा वहां पर क्या है कि टिग्रायन नाम के एक रिबल ग्रुप है और सरकार के बीच में जो है लड़ाई चल रही है। यार ये अफ्रीका की बहुत पुरानी प्रॉब्लम है, वहां हमेशा सिविल वॉर छिड़े रहते हैं, याद रखिएगा। After more than a year of fighting, more than 9 million people are in need of critical food supplies. तो करीब 90 लाख लोग जो हैं भूख से त्रस्त हैं, जो कि बेटा टिग्रे, अम्हारा और अफार रीजन्स में हैं। The World Food Programme is the food assistance branch of United Nations, founded 1963, it is headquartered in Rome, याद रखिएगा। सो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम अच्छे काम कर रही है, लेकिन साले इनको जो है ना, ये जो आतंकवादी हैं, जो रिबेलियस ग्रुप हैं, जो उग्रवादी हैं, जो ये बागी हैं, जो भी हैं आप इनको कह लीजिए, इन सब ने जो है ना बेटा तबाही मचा रखी है। और ये बेटा याद रखिएगा, ये सब कुछ नहीं होते, ये इनका काम है सिर्फ दहशत फैलाना। एक्चुअली सच बता रहा हूं, इनकी कोई आइडियोलॉजी है ही नहीं, इनकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है, इनकी कोई थिंकिंग नहीं है, ये सिर्फ ब्रेन वॉश्ड हैं। इनको बड़े बूढ़े बच्चे महिला बुजुर्ग किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये किसी को भी अपने जो है स्वार्थ के लिए जो है कुछ भी कर सकते हैं। सो, ये एक बहुत ही खराब खबर है, याद रखिएगा। सो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने कहा है कि अब हम खाना नहीं बांट सकते, याद रखिएगा, ठीक है। सो एनीवेज ये टिग्रायन फोर्सेस हैं, ये इनके वजह से कांड हुआ है। ये देखिएगा, National Institute of Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill 2021, ये देखिएगा, ठीक है। So National Institute of Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill 2021। So देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट खबर है। National Institute of Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill 2021, polity से क्वेश्चन है। तो ये देख सकते हैं, the parliament has passed the National Institute of Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill with, with passing of the bill in the Rajya Sabha and on the 6 December in the Lok Sabha. तो ये बिल भैया पास हो गया है, National Institute of Pharma Pharmaceutical Education and Research Amendment Bill, ये हमारे देश की संसद के दोनों सदनों में पास हो गया है। बहुत बदमाश था, मैं भी बदमाश हूं, ये सोचते हैं। हाँ ये देखो प्लेजर साहब क्या कह रहे हैं, How they buy bullets, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, रोहित सिंह तंवर ने कहा है sir how they buy bullets, जब खाने को पैसे नहीं है तो बुलेट्स कहां से आती हैं? तो एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसकी सत्य आप भी जानते हैं। दुनिया में ये जितने भी रेबल्स हैं इनको कौन बढ़ावा देता है आप भी जानते हैं बेटा। तो दुनिया में जितने भी रेबल्स हैं इनको बढ़ावा बेटा, पैसे इनको खूब मिलते हैं, ये आतंकवाद फैलाने के लिए पैसे खूब मिलते हैं, इंटरनेशनल फंडिंग की कोई कमी नहीं है बेटा, ये चारों तरफ से होती है दुनिया भर में। अब कोई रशिया को बैक कर रहा है तो भैया अमेरिका फंडिंग कर देगा, कोई अमेरिकन फंडिंग, कोई अमेरिकन बैक्ड हो रहा है तो उसे बेटा रशिया फंडिंग कर देगा, कोई इंडियन बैक्ड हो रहा है तो उसे चाइना फंडिंग कर देगा, ठीक है। तो समझ रहे हो ना बेटा, ये आतंकवाद भाई हमारे जो नक्सलवादी हैं भारत में, उग्रवादी जो नक्सलवादी और माओवादी हैं, उनको पैसा कहां से आता है, उनको फंडिंग कहां से मिलती है? जाहिर सी बात है चाइना से मिलती है। और जो ये कश्मीर में आतंकवादी हैं इनको कहां से फंडिंग मिलती है? इनको भैया आपके पाकिस्तान से मिलती है, ठीक है, दुनिया जानती है। माओवादी और नक्सलवादियों को चाइना पालती है और आतंकवादी जो नॉर्दर्न पार्ट में है उनको जो है बेटा पाकिस्तान पालता है। तो ये तो दुनिया का सत्य है, जीवन की सच्चाई है। अफगानिस्तान में अमेरिका ने आतंकवाद फैलाया, इराक में अमेरिका ने आतंकवाद फैलाया, दुनिया जाने हैं कौन उसमें बड़ी बात है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो ये तो अंतरराष्ट्रीय सच्चाई है जीवन की, ठीक है। तो the bill seeks to amend the original act of 1998 to declare 6 additional National Institute of Pharmaceutical Education Research as Institute of National Importance, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो 1998 में एक बिल आया था 1998 में to declare 6 additional National Institute of Pharmaceutical Education and Research as Institute of National Importance. तो हमारे देश में National Institute of Pharma Education और रिसर्च को जो है इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस सरकार घोषित कर रही है। These institute are located in Ahmedabad, Hajipur, Hyderabad, Kolkata, Guwahati and Raebareli. तो ये इंस्टीट्यूट्स हमारे देश में 6 हैं जो कि हाजीपुर, हैदराबाद, कोलकाता, गुवाहाटी, रायबरेली में हैं। The bill also provides for council to coordinate the activities among the institutes to ensure development of pharmaceutical education and research. The NIPER are for the strengthening the enhancing research in pharma sector in the country. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, National Institute of Pharmaceutical Education, मतलब ये क्या है, ये मेडिकल कॉलेजेस नहीं है, ये बेटा बेसिकली फार्मास्यूटिकल एजुकेशन मतलब दवाई के क्षेत्र में शिक्षा। तो दवाई के क्षेत्र में भाई देखो दवाइयां बहुत इंपॉर्टेंट हैं भाई, दुनिया में जितनी बीमारियां हैं उससे ज्यादा तो दवाइयां हैं, तो दवाइयों पर रिसर्च बहुत जरूरी है। तो National Institute of Pharmaceutical Education and Research जो कि हमारे देश में नाइपर के नाम से जाना जाता है, तो हमारे देश में नाइपर के नाम से इन्हें जानते हैं, National Institute of Pharma Education and Research, NIPER के नाम से जाना जाता है। 6 जगह पर हैं और ये बिल इसलिए लाया गया है ताकि इन इंस्टीट्यूट्स को इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया जाए, ताकि इसमें थोड़े पैसे वगैरह इन्फ्यूज किए जाए, प्लस बच्चों के अंदर इंटरेस्ट आए फार्मास्यूटिकल एजुकेशन को लेकर, मतलब बीमारी से ज्यादा दवाइयों पर रिसर्च करना। तो ये काफी अच्छा स्टेप है भारत सरकार का। सो आई होप, uh, ये बढ़िया लगा क्वेश्चन आपको। छठी खबर हो गई, याद रखिएगा। हाँ जी, अब देखिए आगे बढ़ते हैं बेटा। अफ्रीका में अलकायदा है, लेकिन अफ्रीका में जो ज्यादा पावरफुल ग्रुप्स हैं वो हैं बोको हराम भाई साहब। हाँ, बोको हराम से खतरनाक कोई नहीं है अफ्रीका में भाई साहब, उनकी तो पहचान है, वो जहां जाते हैं पूरा पूरा शहर ही खत्म कर देते हैं। साले इतने आवारा हैं, इतने उज्जड हैं जिसे कहते हैं ना बेटा, जहां जाते हैं पूरा पूरा शहर ही खत्म कर देते हैं। तो अफ्रीका में बोको हराम, अलकायदा का बहुत इंपैक्ट नहीं है अफ्रीका में। वहां छोटे रिबेलियस ग्रुप हैं, मतलब वहां ट्राइबल रिबेलियन बहुत ज्यादा है, वहां एथनिसिटी की लड़ाई बहुत है। असल में अफ्रीका जो पूरा कॉन्टिनेंट है वो ट्राइबल कॉन्टिनेंट है, तो वहां पर एथनिसिटी की लड़ाई बहुत है। दो ट्राइब्स में लड़ाई हो गई, उन्होंने बेटा हथियार उठा लिए, तो वहां एथनिसिटी को लेकर बहुत लड़ाई है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, सातवां, ये बहुत बड़ी खबर आ रही है, ban on cigarettes, international news. ये देखिए बहुत बड़ी खबर आ रही है। तो न्यूजीलैंड बनने जा रहा है दुनिया का देश जहां पर सिगरेट्स बैन हो जाएंगी भाई साहब, सुनिए कान खोल के। तो न्यूजीलैंड में बेटा सिगरेट्स बैन होने जा रही हैं सन 2027 से। सुनिए अब ध्यान से, तो 2027 से जो है न्यूजीलैंड में सिगरेट्स बैन हो जाएंगी भाई साहब। 2027 में न्यूजीलैंड में सिगरेट्स बैन हो रही है, लेकिन इसको बड़ा अलग तरीके से किया, आप समझो। अब जो लोग ऑलरेडी सिगरेट पी रहे हैं, अब सरकार उनका तो कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि सरकार का कहना है कि भैया जो सिगरेट पी रहे हैं अब अचानक हम बंद कर देंगे, वो तो सारे के सारे बवाला मचा देंगे। तो सरकार ने कहा है कि 2027 में जो बच्चे उम्र में कम होंगे, 14 साल से कम, हम उनको सिगरेट पर रोक लगा देंगे। मतलब कि जो नए बच्चे हैं उनको सिगरेट पर रोक लगाई जाएगी, जो बुढ़े हो चुके हैं वो तो पीते रहेंगे, उनका कुछ नहीं किया जा सकता, याद रखिएगा। अब यहां पर समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो New Zealand said it will ban young people from buying cigarettes for life. ये देखिएगा, New Zealand said that it will ban young people from buying cigarettes for life, one of the toughest approaches in the world to curbing smoking deaths, as part of the wider plan that focuses on the disproportionate impact of it the indigenous Maori population. ये देखिएगा, तो ये बेटा बाइंग सिगरेट्स फॉर लाइफ, तो पूरे जीवन भर के लिए बैन करने का प्लान है। आइए देखते हैं क्या है। तो New Zealand is already one of the 17 countries where plain cigarette packaging is compulsory. अब समझिएगा, New Zealand plans to make it illegal to sell cigarettes to anyone aged 14 and under from 2027. तो सन 2027 से जो भी लोग 14 साल या उससे कम उम्र के होंगे उनको सिगरेट नहीं बेची जाएगी। The ban will remain in place for the rest of the person's life. That means a person aged 60 in 2073 will be banned from buying cigarettes, while a person aged 61 would be allowed to do so. अब ये देखिएगा बेटा, ठीक है, हाँ जी।
तो अब यहां पर इसे ये देखिए भाई साहब, इन्होंने ये क्या कहा, it also ban sales to anyone under 18, but it says those measures are not enough to reach its goal of national adult smoking rate less than 5% by 2025। Bhutan banned cigarette sales outright in 2010, although it lifted the ban temporarily in 2020 to stop black market imports from India during COVID-19 border closure, Al Jazeera reported. ठीक है, तो अब इनका कहना है बेटा न्यूजीलैंड का कि 2027 से जो 14 साल से कम उम्र के बच्चे होंगे उनको सिगरेट नहीं बेची जाएगी और ये लाइफ फॉर बैन होगा। लेकिन जो लोग ऑलरेडी पी रहे हैं वो तो भाई पिएंगे, उनको नहीं रोक सकती सरकार, लेकिन इसको खत्म करते करते 100 साल लग जाएंगे। भूटान पहला देश बना था दुनिया में जिसने सिगरेट को बैन किया था कंप्लीटली 2010 में। लेकिन बेटा याद रखना, जिस चीज बैन होती है ना वो ज्यादा बिकती है, प्लस फर्क इतना होता है जो 100 रुपए वाली चीज है वो 500 की बिकती है। दूसरी चीज, सरकार जो पहले पैसा टैक्स के रूप में कमाती थी वो भी चला जाता है, प्लस ब्लैक मार्केटिंग को और बढ़ावा मिलता है, याद रखिएगा। ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, ये बेटा होता रहता है। ये देखो क्या क्या बातें करते हैं हमारे बच्चे, बहुत शैतान है यार ये सर, ये नहीं मानेंगे, ये नहीं मानेंगे बेटा, ये शैतानी इनकी जो है ना ये खत्म नहीं होगी भाई साहब हमारे बच्चों की। ये हमारे जो बच्चे हैं इनकी शैतानी खत्म नहीं होगी, इनकी शैतानी बिल्कुल खत्म नहीं होगी, नहीं मानेंगे। ठीक है, सुनिए, आइए बताता हूं आपको। ठीक है, हाँ जी, अब ये देखिएगा IMO award for exceptional bravery at sea, ये देखिएगा IMO award for exceptional bravery at sea, awards and honour से क्वेश्चन आ रहा है। आईएमओ, ये देखिए आईएमओ के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है, हाँ जी। तो International Maritime Organization Council has awarded certification of commendation to Indian Navy, Indian Coast Guard and Master along with crew members of tugboat Ocean Bliss, ये देखिएगा, ठीक है। तो आईएमओ का इंटरनेशनल एक्सेप्शनल अवार्ड है बेटा, ये देखो। तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ये बहुत बड़ी संगठन है, यूनाइटेड नेशंस मैंडेट के तहत बनाया गया है। So IMO Council has awarded certification of commendation to Indian Navy, Indian Coast Guard and Master along with crew members of tugboat Ocean Bliss, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। सो इंडियन टग बोट है जिसका नाम है ओशियन ब्लिस, उसको दिया है गया गया है। The award has been given for exceptional and courageous effort toward rescue operation of MT New Diamond. आपने सुना होगा बेटा, ये जो एमटी न्यू डायमंड एक शिप था बहुत ही फेमस, जिसमें आग लग गई थी, इसको रेस्क्यू किया था हमारे इंडियन नेवी और कोस्ट गार्ड ने, इसके वजह से इनको दिया गया है। The rescue team members of the Indian Navy, Indian Coast Guard and the master and the crew of a tugboat Ocean Bliss carried out sustained and effective fire fighting operations. तो एक टग बोट है बेटा, याद रखिएगा, ओशियन ब्लिस, उसने ये काम किया था।
They skillfully towed the vessel away from the coast, thereby preventing loss of life at sea and averted a serious marine pollution incident, याद रखिएगा। तो इन्होंने लोगों की जान भी बचाई थी, प्लस मरीन जो पोल्यूशन होता है उसको भी रोका था। So Indian ocean, Indian navy और इंडियन कोस्ट गार्ड की जो शिप है, टगबोट है, जिसका नाम है बेटा याद रखिएगा ओशियन ब्लिस, उसने मदद की थी, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको इंटरनेशनल मैरीटाइम अवार्ड दिया गया है for courageous and bravery work, याद रखिएगा, ठीक है। ये देखिएगा नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स, इकोनॉमी से क्वेश्चन आ रहा है, non convertible debentures. Several companies including IIFL Home Finance, India Bull Housing Finance and Edelweiss Financial Service have announced public issue to raise funds through non-convertible debentures, offering interest rates between 8.25 to 9.7%. ये देखिएगा, ठीक है, अब समझिएगा। अब बेटा डिबेंचर्स क्या होते हैं, एक बात बताओ, ये डिबेंचर्स क्या होते हैं भाई? देखो, आपने एक चीज सुनी होगी बॉन्ड्स, एक चीज सुनी होगी डिबेंचर्स। सो डिबेंचर्स और बॉन्ड्स बेसिकली क्या होते हैं? सो डिबेंचर्स और बॉन्ड्स एक तरह के लोन्स होते हैं जिन पर रिटर्न्स गारंटीड होते हैं, मतलब फिक्स्ड होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे एक स्टूडेंट हैं अमन प्रताप सिंह। मैंने अमन प्रताप सिंह से कहा भाई मुझे सौ रुपए दे दो। अमन प्रताप सिंह ने कहा सर आप सौ रुपए ले लीजिए। मैंने अमन से कहा सौ रुपए दे दो, मैं जो हूं 2041 में आऊंगा और तुम्हें सौ रुपए की जगह एक हजार रुपए दूंगा। तो अमन प्रताप सिंह से मैंने कहा कि मुझे सौ रुपए उधार दे दो 2021 में, मैं 2041 में तुम्हारे ये सौ रुपए लौटाऊंगा और एक हजार लौटाऊंगा। तो अमन प्रताप सिंह ने कहा कि हम तुम्हारे ऊपर कैसे विश्वास करें, तो हमने एक पेपर पे लिख के दे दिया कि 2041 में मैं तुम्हें जो हूं सौ रुपए के एक हजार वापस दूंगा। लेकिन अगर मैं वो चीज लिखूंगा तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन वही चीज अगर भारत सरकार लिख देगी तो बॉन्ड हो जाएगा, वो जेम्स बॉन्ड बन जाएगा, और वही चीज अगर प्राइवेट कंपनी लिख देगी तो फिर वो बेटा डिबेंचर बन जाता है। जैसे एलआईसी, एलआईसी क्या है एक बात बताओ। एलआईसी भाई साहब हमसे पैसे लिए जा रहा है, लिए जा रहा है, लिए जा रहा है, और उसने कहा है कि 2035 में, 2040 में तुम्हें इतना पैसा मिलेगा। अब भाई हम कैसे विश्वास करें एलआईसी पर, क्योंकि एलआईसी ने हमें एक बॉन्ड दिया है, वो बेटा बॉन्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, बस उसको अपने पास रखे रहो, उससे सब कुछ हो जाएगा। एलआईसी बेटा जिंदगी के साथ भी है, जिंदगी के बाद भी है। अब वही बॉन्ड अगर प्राइवेट कंपनीज इशू करती हैं तो उसे डिबेंचर्स कहा जाता है। अब बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज हैं हमारे देश में, जैसे कि IIFL home finance, India Bulls housing, Edelweiss finance, इन्होंने बेटा जो है डिबेंचर्स इशू किए हैं, 8.25 से 9.7% इंटरेस्ट ये दे रहे हैं। तो ये डिबेंचर्स इशू हुए हैं। डिबेंचर्स बेटा एक तरह का वो आपसे लोन मांग रहे हैं, वो आपसे एक उधार मांग रहे हैं, सॉरी।
वो आपसे एक तरह का उधार मांग रहे हैं कि साहब हमें इतना पैसा दो, हम आपको इतने साल के बाद 8.25 से लेकर 9.7 परसेंट का इंटरेस्ट दे देंगे। तो अब डिबेंचर्स और बॉन्ड्स में सबसे बड़ा फर्क यह होता है कि debentures basically private companies issue करती हैं, बॉन्ड सरकारी कंपनीज इशू करती हैं। Debentures basically short time period के होते हैं, एक से पांच साल के बीच हो सकते हैं। बॉन्ड्स बेसिकली लंबे समय के लिए होते हैं, पांच से पच्चीस साल के लिए। डिबेंचर्स मैं बहुत अच्छे नहीं मानता क्योंकि प्राइवेट कंपनीज इशू करती हैं। बॉन्ड्स में मतलब रिटर्न्स बहुत हैवी नहीं होते हैं, लेकिन गारंटी है। एलआईसी का पैसा तुम्हारा कभी डूब नहीं सकता, याद रखिएगा, ठीक है। तो at time when fixed deposit rates are in low in single digits, these NCD offering look lucrative. Non-convertible debentures are financial instrument that is used by companies to raise long-term capital. This is done through a public issue. NCDs are the debt instrument with a fixed tenure and people who invest in this receiving regular interest certain rate. Some debentures can be converted shares after the certain point of time. This is done to discretion of the owner. However, this is not possible in case of NCDs. That's why they are known as non-convertible. तो <clears throat> ये बेटा जो है आजकल आपको मालूम है एफडीज पर इंटरेस्ट बहुत कम हो गया है। आजकल साढ़े पांच परसेंट एफडी पे पैसा मिलता है। मतलब सोच लो कि अगर मैं आप आज के तारीख में अगर आप एक लाख रुपए बैंक में एफडी कराते हैं तो उसे दो लाख रुपए होने में दस साल लग जाएंगे, फैक्ट बता रहा हूं। तो दो साल होने में दो, दो लाख रुपए होने में उसे दस साल लग जाएंगे अगर आज के तारीख में आप बैंक में पैसा डालते हैं। तो साढ़े पांच छह परसेंट का बेटा इंटरेस्ट मिल रहा है एफडी पर, कुछ नहीं है। तो उसको देखते हुए इन कंपनीज को लगा कि अच्छा मौका है लोगों से पैसा इन्वेस्ट कराने का, तो लोगों से बेटा ये इन्वेस्ट करा रहे हैं डिबेंचर्स में। वैसे अगर मैं आपसे बता दूं कि अगर आप पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बेस्ट तरीका है कि ना आप तो बॉन्ड्स में जाएं ना डिबेंचर्स में जाएं, buy a mutual fund. Mutual fund आज के तारीख में मुझे लगता है कि बेस्ट ऑप्शन है और तीन परसेंट का एवरेज अगर रखा जाए तो तीन साल में आपका पैसा हंड्रेड परसेंट डबल हो जाएगा। मतलब म्यूचुअल फंड में अगर आज आप एक लाख रुपए डालते हैं तो तीन साल बाद वो दो लाख रुपए तो हो जाएंगे, ये गारंटी है। मतलब थ्री साल में डबल होते हैं। बैंक में उसे डबल होने में दस साल लग जाएंगे। क्रिप्टो करेंसी में कहिए दस दिन में हो जाए, लेकिन वो दस दिन में जीरो भी हो सकते हैं। ठीक है भाई, सेशन बढ़िया लग रहा है तो लाइक बटन तो ठोक दो यार जल्दी से, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं सार्थक शर्मा, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। हाँ जी बेटा, एलआईसी बाप है बेटा, एलआईसी डैडी है बेटा, याद रखिएगा। एलआईसी ने इस समय हमारे देश की मनी मार्केट में करीब आठ लाख करोड़ रुपए लगा रखे हैं। कहते हैं कि अगर एलआईसी जो है देश की मनी मार्केट से पैसा निकाल लेना तो देश की मनी मार्केट कोलैप्स कर जाएगी बेटा, याद रखिएगा, ठीक है। सत्य बता रहा हूं जीवन का। एक बार जल्दी से थम्स अप बाय एवरीवन, नीचे जो थम्स अप बना है इसको दबा दो। लास्ट खबर <clears throat> ये देखिएगा, लास्ट खबर है अंबर ग्रीज। अब ये क्या है? Science and tech, ambergris. हाँ जी, तो ये देखिए बेटा, ये ये देखिएगा, the crime branch of Pimpri Chinchwad police. Pimpri Chinchwad कहां है? पुणे के पास। Arrested two person in Pune and seized 550 gram of ambergris, also known as floating gold, याद रखिएगा। तो अंबर ग्रीज इसे बेटा फ्लोटिंग गोल्ड भी कहा जाता है और साढ़े पांच सौ ग्राम ये पकड़ा गया है crime branch of Pimpri Chinchwad police, याद रखिएगा। सो पिंपरी चिंचवाड़ पुलिस ने साढ़े पांच सौ ग्राम ये पकड़ा है, छोटी मोटी हस्ती नहीं, छोटी मोटी क्वांटिटी नहीं है। Ambergris, which is means grey amber in French, is a waxy substance that originates from the digestive system of the protected sperm whales, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये बेटा इसे जो है ग्रे एम्बर कहा जाता है, वैक्सी सब्सटेंस है, originates from the digestive system of protected sperm whales. While it is incorrectly referred as the whale vomit, one of the theories about its formation suggests that it's produced in the gastrointestinal tract of some of the sperm whales for the passage of hard, sharp objects that ingested when the whale eats large quantities of marine animals. The ambergris said to be passed like feces and has very strong fecal odor combined with a strong marine odor, याद रखिएगा। तो ये बिल्कुल जैसे उल्टी की तरह होता है वैसे निकलता है, इसके अंदर बहुत गंदी बदबू होती है और मरीन ऑर्डर भी होता है। The freshly passed ambergris is a light yellowish substance and is fatty, but its ages it's turned waxy and gets red brown. Sometimes with fades of grey and black in color, it attains mild earthy sweet smell, but its notes of, uh, mild marine odor, याद रखिएगा। अब, अब यहां पर देखिएगा, investigating agencies from across India who seized ambergris in the recent past estimate that value to be somewhere between एक से दो करोड़ रुपए पर किलोग्राम। तो बेटा इसकी जो कीमत है वो करीब एक से दो करोड़ रुपए पर केजी होता है, depending the purity and quality. Being extremely rare contributes the high demand and high price in the international market. Traditionally, ambergris used to produce perfumes which have notes of musk. While there are records of being used to flavor food, alcoholic beverages and tobacco in some cultures in the past, it is rarely used for the purpose, it used for these purpose rarely, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये काफी हिस्टोरिक चीज है, याद रखिएगा। तो इसको पकड़ा गया है और, अ, पुणे के पास, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो किसी जमाने में परफ्यूम्स वगैरह में स्मेल होता था, याद रखिएगा, ठीक है। भाई आप लोग ने लाइक बटन बिल्कुल दबाए नहीं आज, मजा नहीं आया बाबा। हम्म, लाइक बटन में आज बहुत धीरे चल रहे हैं लोग हमारे, धीरे धीरे लाइक बटन दबा रहे हैं, मजा नहीं आ रहा बिल्कुल बाबा। अब प्रैक्टिस क्वेश्चन का समय आ गया भाई, अब प्रैक्टिस क्वेश्चन का समय आ गया है। धोनी बोलते हैं, सब बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। With reference to the non-convertible debentures, consider the following. Non-convertible debentures are the financial instrument that is used by companies To raise long term capitals. Debentures can not be converted at any times. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी देखिएगा, बहुत बढ़िया, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो इसमें गलत ना करिएगा, आराम से देखिएगा। नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स जो अभी हमारे देश में इशू किए गए हैं कई कंपनीज द्वारा, क्योंकि उन्होंने देखा कि बैंक में एफडी बढ़िया नहीं मिल रहा है, तो लोगों ने कहा कि लोगों को यहीं पे इन्वेस्ट कराते हैं आराम से, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल सही है, ठीक है। Debentures can not be converted at any time, बिल्कुल सही, गलत है। They can be converted into shares, तो इन्हें शेयर्स में कन्वर्ट किया जा सकता है प्रोवाइडेड वो एनसीडीज ना हो, याद रखिएगा। दूसरा, consider the following: billionaire Japanese entrepreneur Yusaku Maezawa reached the International Space Station for 12 day trip, during which he will be completed 100 tasks in space, including playing a game of badminton. According to the Congressional Research Service, Space Adventures is the only private company to send paying customers in orbital space so far. बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, गलत ना करिएगा, बहुत अच्छे, शाबाश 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 शाबाश। क्वेश्चन नंबर 2, Japanese billionaire entrepreneur Yusaku Maezawa reached International Space Station. According to the Congressional Research Service, Space Adventure is the only private company. बिल्कुल सही है। Which of the following country plans to make it illegal to sell cigarettes to anyone aged 14 under from 2027? तो कौन सा देश है जो 14 साल या उससे कम उम्र के बच्चों को 2027 से सिगरेट बेचने पर रोक लगा रहा है? बहुत बढ़िया, शाबाश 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 शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, very good very good very good. So right answer will be, कहां चला गया? इन न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में हो रहा है। With reference to the National Institute of Pharmaceutical Education Research, the bill seeks to amend the original Act of 1998 to declare 6 additional National Institute of Pharmaceutical Education Research as Institute of National Importance. These institutes are located in Kochi, Raipur, Hyderabad, Kolkata, Guwahati and Raebareli. जल्दी देखिएगा। हम्म, क्वेश्चन नंबर 4। हम्म, तो भाई यहां पर अगर बात करी जाए तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये गलत है क्योंकि ये इंस्टीट्यूट्स यहां पर नहीं स्थित हैं। जरा बता देता हूं कहां कहां हैं, अभी मैंने पढ़ाया था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है फिर से। तो ये जो है बेटा अहमदाबाद, हाजीपुर, हैदराबाद, कोलकाता, गुवाहाटी और रायबरेली में है। हाँ जी। With reference to the World Food Program, consider following. It is the food assistance branch of United Nations. It was founded in 1990 and headquartered in Rome. बहुत बढ़िया, जल्दी देखिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ जी, जल्दी देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन। तो the it is food assistant branch of United Nation, it was founded 1990, बिल्कुल गलत है, 1961 में बना था। One only is the right answer. Who among the following Indian origin physician has been selected by NASA along with 9 others to be astronauts for future mission? Anil Menon, Sunita Williams, Raja Chari, none of the above. जल्दी बताइएगा। इंडियन ओरिजिन फिजिशियन जिसे नासा ने चुना है 9 अदर लोगों के साथ एस्ट्रोनॉट्स फॉर फ्यूचर मिशंस, तो फ्यूचर मिशंस के एस्ट्रोनॉट्स बनने के लिए किसको चुना गया है? अनिल मेनन, जो कि एक फिजिशियन है। With reference to the International Maritime Organization Award for Exceptional Bravery at Sea, consider the following. International Maritime Organization Council awarded certificate commendation to Indian Navy, Indian Coast Guard and Master along with crew members of tugboat Ocean Bliss. The award has been given for exceptional and courageous efforts toward rescue operation of MT New Diamond. बहुत बढ़िया। ये एक जापानीज शिप था जिसमें आपने सुना होगा आग लग गई थी, इसको जो है रेस्क्यू किया था, बिल्कुल सही है। So 1 and 2 both is correct. हाँ जी। Recently seen in news, certification course on home energy audit is launched by Niti Aayog, BEE, Solar Energy Corporation of India या नन ऑफ द अबव। जल्दी बताइएगा। Certification course on home energy audit, हाँ जी, तो certification course on home energy audit इसे लॉन्च किया है Bureau of Energy Efficiency. With reference to the Main Bhi Digital, consider the following. Main Bhi Digital 3.0 campaign has been launched, which is aimed at digital onboarding of street vendors who are provided loans under PM Swanidhi scheme. Lending institutions have been instructed to issue a durable QR code and UPI ID at the time of disbursement and train the beneficiaries in conduct of digital transactions. हाँ जी, तो मैं भी डिजिटल 3.0, हाँ जी, तो मैं भी digital 3.0 campaign has been launched which is aimed at digital onboarding of street vendors who are provided loans under PM Swanidhi, ये भी सही है। With reference to the ambergris, consider the following. It is a waxy substance that originates from the digestive system of protected sperm whales. The ambergris is said to be passed like feces and has a very strong fecal odor combined with a strong marine odor. हाँ जी, जल्दी बताइएगा। इसे जो है अभी पकड़ा गया है 550 ग्राम के साथ। एक किलो का वजन जो है 1 से 2 करोड़ रुपए हो सकता है इंटरनेशनल मार्केट में। बिल्कुल सही है, बोथ 1 एंड 2। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर सी है। तो ये हो गया हमारा लक्ष्य फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है 22 दिसंबर से, अगर ज्वाइन करना है कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल है क्यू एंड ए अकेडमी है, उसका लिंक है अपडेट नोटिफिकेशन पीडीएफ के लिए। अनअकैडमी की ऐप को डाउनलोड कर लें। अगर अप्रैल का एम है तो 6 महीने आ जाइए, सितंबर का एम है 12 महीने, 2023 का एम है 24 महीने। कोड याद रखिएगा क्यू ए लाइव, आपको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। वैसे बेस्ट सब्सक्रिप्शन जो है वो 12 महीने का होता है, ठीक है। आज के दिन का एक बहुत बड़ा ऑफर है, आज अनअकैडमी की छठी एनिवर्सरी है, तो इस पर एक दिन का ऑफर है जो कि रात में 12 बजे तक वैलिड है। एक साल के सब्सक्रिप्शन पे 6 महीने का एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन, मतलब 12 महीने के सब्सक्रिप्शन पर आपको 18 महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, लेकिन ये सिर्फ आज रात तक ही वैलिड है, ठीक है। हाँ जी, थैंक यू।
चलिए, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you.